हेलो दोस्तों, Pardesi Flight यूट्यूब चैनल पर आप सभी का welcome है। दोस्तों आज मैं बात करने वाला हूं तवक्कलना एप्लीकेशन को लेकर, जिसको लेकर लोग बहुत ज़्यादा परेशान हैं, लगातार परेशानियों से जूझ रहे हैं। वो लोग जो लोग सऊदी अरब के लिए ट्रेवल कर रहे हैं या ट्रेवल करना चाह रहे हैं या आने वाले दिनों में सऊदी अरब के लिए इंडिया से ट्रेवल करेंगे, वो सबके सब तवक्कलना को लेकर बहुत ज़्यादा परेशान हैं। तवक्कलना को इतना ज़रूरी बना दिया गया है कि ऐसा लगता है कि तवक्कलना कोई एप्लीकेशन नहीं है बल्कि चिनचिनाती का पहाड़ है। जब आप उस पहाड़ पर चढ़ेंगे तभी आपकी मन्नत पूरी होगी, यानी आपके पास तवक्कलना होगा तभी आप सऊदी अरब के लिए ट्रेवल करेंगे। तो बहरहाल मेरे भाइयों, ऐसा कुछ नहीं है कि आपके पास तवक्कलना एप्लीकेशन होगा तभी आप ट्रेवल करेंगे। तवक्कलना एक एप्लीकेशन है जिस पर आपका हेल्थ स्टेटस शो करता है, आपका इम्यून स्टेटस शो करता है। इसका मतलब आपको सऊदी में एंट्री करने के लिए ये प्रूव करना है, ये साबित करना है कि आप फुली वैक्सीनेटेड होकर आ रहे हैं, यानी कोरोना वैक्सीन की दोनों डोज लगवाकर आप सऊदी अरब में एंट्री कर रहे हैं। अगर आप ऐसा नहीं कर पाते हैं तो आपको सऊदी अरब में पाँच दिन इंस्टीट्यूशनल क्वारंटीन रहना होगा, जो काफ़ी महंगा पड़ता है। तो बहरहाल अब रास्ता क्या बचता है, क्योंकि तवक्कलना बन नहीं रहा है इस समय। जो लोग सऊदी अरब से बाहर हैं, इंडिया में है, पाकिस्तान में है, अभी उनका तवक्कलना बन नहीं रहा है। तो बिना तवक्कलना के वो कैसे ट्रेवल करेंगे और कैसे साबित करेंगे कि वो फुली वैक्सीनेटेड होकर सऊदी अरब में आ रहे हैं। तो बहरहाल मेरे भाइयों, अभी आप तवक्कलना बनाने के चक्कर में ना पड़े, तवक्कलना बनाने की नाकाम कोशिश ना करें। अभी जो जरूरी चीज़ है वो आप कर लीजिए, आपको तवक्कलना बनाने की कोई ज़रूरत नहीं है। बिना तवक्कलना के भी आप सऊदी अरब जा सकते हैं और आपको वहाँ पाँच दिन इंस्टीट्यूशनल क्वारंटीन भी नहीं रहना पड़ेगा। तो सबसे पहले आपको ministry of health Saudi Arabia के ई सर्विस पोर्टल पर अपना वैक्सीनेशन का रजिस्ट्रेशन करना है। तो वहां पर आपको पासपोर्ट कॉपी, इकामा कॉपी और वैक्सीन सर्टिफिकेट की जरूरत पड़ेगी। तो वो सबसे पहले आप रजिस्ट्रेशन कर लें, ठीक है। वो जब आप रजिस्ट्रेशन कर लेंगे तो एक दिन बाद या दो दिन बाद आपके ईमेल आईडी पर और आपके मोबाइल नंबर पर अप्रूवल का मैसेज आ जाएगा। वो जब मैसेज आ जाएगा तब आप मुकीम पोर्टल पर जाकर वैक्सीनेटेड रेजिडेंट्स पे जाकर चेक कर लेंगे कि आपका इम्यून हुआ है या नहीं हुआ है। आप इस तरीके से चेक करेंगे। आप अपने स्क्रीन पर देख रहे होंगे वहां पर वैक्सीनेटेड रेजिडेंट्स का ऑप्शन आएगा। वहां जब आप क्लिक करेंगे फिर आपको अपना इकामा नंबर और डेट ऑफ बर्थ एंट्री करनी है। ये सारी चीज़ें जब आप कर लेंगे, जब आप चेक करेंगे तो आपका वहां पर पूरा डिटेल्स खुलकर आ जाएगा। इसका मतलब ये हुआ कि आप इम्यून हो चुके हैं, आप फुली वैक्सीनेटेड हैं, आपका vaccine certificate ministry of health Saudi Arabia के द्वारा अप्रूव कर लिया गया है। ये चीज हो गई। इसके बाद दोस्तों आपको सऊदी अरब में एंट्री करने से बहत्तर घंटे पहले आपको मुकीम पोर्टल पर ही वैक्सीनेटेड रेजिडेंट्स में रजिस्ट्रेशन करना है, अराइवल का रजिस्ट्रेशन करना है। वहां पर आपको फ्लाइट की डिटेल्स, कब आप ट्रेवल कर रहे हैं सऊदी अरबिया के लिए, कब आप एंट्री कर रहे हैं, आपकी फ्लाइट नंबर कौन सी है, कौन सी एयरपोर्ट पर आ रहे हैं, वो आपको रजिस्ट्रेशन कर लेना है। जब आप वहां रजिस्ट्रेशन कर लेंगे तब आपको इस तरीके से पेपर आप, आ, आपको मिलेगा आप इसका प्रिंट आउट निकाल लेंगे। ये पेपर आप अपने स्क्रीन पर देख रहे हैं अराइवल रजिस्ट्रेशन का, ये पेपर आप प्रिंट आउट निकाल लीजिएगा, अपने पास रखिएगा और वैक्सीन सर्टिफिकेट का आप प्रिंट आउट निकाल लीजिएगा। ये दो पेपर आप अपने साथ रखिएगा। आप सऊदी अरब किसी भी एयरपोर्ट पे ट्रेवल करेंगे तो आपको तवक्कलना या इन सब चीज़ों की कोई ज़रूरत नहीं होगी, क्योंकि जब आपने अराइवल रजिस्ट्रेशन किया है तो ये सारे डाटा आपके एयरपोर्ट पर पास कर दिए जाते हैं कि यानी ये जो बंदा आ रहा है ये फुली वैक्सीनेटेड होकर आ रहा है, क्योंकि आपका जो वैक्सीन सर्टिफिकेट है वो मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ के द्वारा अप्रूव कर लिया गया है, उसके बाद ही आप वैक्सीनेटेड रेजिडेंट्स पे रजिस्ट्रेशन कर पा रहे हैं। तो बहरहाल अगर आप सऊदी अरब जाने के लिए प्लान कर रहे हैं और तवक्कलना के चक्कर में रुके हुए हैं कि तवक्कलना आपका नहीं बन रहा है, आपको पाँच दिन सऊदी अरब में भी इंस्टीट्यूशनल क्वारंटीन रहना पड़ेगा, तो इन सब चक्करों में आप ना पड़ें। आप ई सर्विस पोर्टल पर अपना वैक्सीन रजिस्ट्रेशन करें, उसके बाद आप उसका प्रिंट आउट ले लें। जो आपका वेरिफिकेशन आए, जब आपका अप्रूवल आ जाए तो आप उसका प्रिंट आउट ले लीजिए। इसके बाद आप अराइवल रजिस्ट्रेशन करेंगे, उसका जब डिटेल्स फिल कर लेंगे आप तो आप उसका भी प्रिंट आउट ले लेंगे और साथ में अपना वैक्सीन सर्टिफिकेट का प्रिंट आउट अपने पास रखेंगे। आप आराम से सऊदी अरब के लिए ट्रेवल कर सकते हैं। बहरहाल दोस्तों ये कुछ जरूरी जानकारी थी उन लोगों के लिए जिनका तवक्कलना नहीं बना हुआ है या तवक्कलना नहीं बन पा रहा है या सऊदी अरब में उनका तवक्कलना बना हुआ था, इंडिया में छुट्टी पर आया, नंबर बंद हो गया, अब तवक्कलना नहीं ओपन हो रहा, ये उन लोगों के लिए जानकारी थी। आगे दोस्तों इस पर कोई अपडेट होगी तवक्कलना को लेकर या इसके अलावा इंडिया सऊदी फ्लाइट को लेकर उन लोगों के लिए जो लोग वैक्सीन की दोनों डोज इंडिया में लगवा चुके हैं और डायरेक्ट सऊदी अरब जाने का इंतजार कर रहे हैं, उनके लिए आगे कोई अपडेट होगी, कोई न्यूज़ होगी तो वो आप तक पहुंचाई जाएगी। इसके लिए दोस्तों आप Pardesi Flight यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप अपना ख्याल रखिए, खुश रहिए, गुड बाय।